Hello everyone, welcome to O2IASAcademy YouTube channel और हमारी ग्रेट इंडियन थिंकर की सीरीज़ में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम जिन थिंकर के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं उनका नाम है gopal krishna gokhale और हिस्ट्री में हम इन्हें बहुत सारे इनकी एफर्ट्स और इनकी जो स्ट्रगल है फ्रीडम स्ट्रगल के लिए, इनके लिए इनको जाना जाता है। Prominently he is known as the political guru of Mahatma Gandhi. तो Mahatma Gandhi को इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल में लाने के लिए, उनको इंस्पायर करने के लिए और उनको आगे गाइड करने में gopal krishna gokhale जी का एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन रहा है। और इसके साथ साथ 1905 के टाइम के ऊपर जो स्वदेशी मूवमेंट चलाई गई उस समय कांग्रेस को एक मेजर लीडरशिप रोल जो था वो भी gopal krishna gokhale की द्वारा उस समय दिया गया था। तो चलिए आज इनका हम एक बायोग्राफिक स्केच जो है उसको रीड करेंगे और जानेंगे gopal krishna gokhale जी की कंप्लीट लाइफ के बारे में और इनका स्ट्रगल और sacrifices for the independence of the country. अगर हम गोखले जी के अर्ली लाइफ के बारे में बात करते हैं तो गोखले जी का जो बर्थ था वो ईयर 1866 में महाराष्ट्र के रतनगिरी डिस्ट्रिक्ट में हुआ। गोखले जी ने अपना पहला जो नॉर्मल जो जैसे हम बेसिक एजुकेशन होता है वो इन्होंने वहीं से ही एक अपने विलेज के स्कूल से किया और बाद में ये राजा राम कॉलेज में कोल्हापुर में गए जहाँ पे इन्होंने अपनी फर्दर स्टडी की और इसके साथ साथ इन्होंने पूना में डेक्कन कॉलेज से भी अपना एजुकेशन जो था वो लिया। He finally graduated from Elphinstone College, Bombay in 1884 और अपनी ग्रेजुएशन कंप्लीट करने के बाद इन्होंने डेक्कन एजुकेशन सोसाइटी को ज्वाइन किया जिसमें ऑलरेडी बाल गंगाधर तिलक, गणेश अगरकर और चिपलांकर जैसे जो लीडर थे एक प्रोमिनेंट रोल जो था इसके अंदर प्ले कर रहे थे। और यहीं से ही गो, जो गोखले जी थे उनके पॉलिटिकल और जर्नलिस्ट की जो जर्नी थी वो यहाँ से स्टार्ट हो जाती है। ड्यूरिंग दिस टाइम क्योंकि डेक्कन एजुकेशन सोसाइटी एजुकेशन की फील्ड में बहुत बढ़िया काम कर रही थी और इसी सोसाइटी के द्वारा ही फर्गूसन कॉलेज की जो एस्टेब्लिशमेंट भी की गई थी। गोखले जी ने अपने इस टाइम पे कम से कम 18 साल फर्गूसन कॉलेज में एज ए टीचर यहाँ पे टीच किया, जहाँ पे उन्होंने डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट जो थे पढ़ाए। और during this teaching, teaching profile जो गोखले जी थे, थे इकोनॉमिक्स जो था with the very very soon it become one of the favourite subject. जैसे होता है कि किसी सबको बहुत सारे अगर सब्जेक्ट पढ़ाए जाते हैं तो उनमें से नॉर्मली एक सब्जेक्ट जो है फेवरेट सब्जेक्ट बन जाता है। तो गोखले जी का भी इकोनॉमिक्स में बहुत दिलचस्पी और इंटरेस्ट बना और ये इनका एक फेवरेट सब्जेक्ट बना। इसी सब्जेक्ट की वजह से ही जो गोखले जी थे उन्होंने उस समय की जो हमारी देश की जो इकोनॉमिक कंडीशन थी उसको डीपली पढ़ा भी, उसको एनालाइज भी किया और अपने इसी नॉलेज की वजह से इन्होंने आगे जाके जो उस समय हमारा पॉलिटिकल स्ट्रगल चल रहा था उसके अंदर जो जिस तरह से इकोनॉमी इकोनॉमिकली ब्रिटिश हमें एक्सप्लॉइट कर रहे थे उसको पॉलिटिकली और पब्लिकली जो था इसको एक्सपोज भी किया। 1886 में गोखले जो थे वो एम जी रणदे से आगे मिलते हैं। एम जी रंदा रणदे जी के बारे में मैं ऑलरेडी एक वीडियो कर चुका हूं जिनके बारे में मैंने इनका ग्रेट बायोग्राफी किया हुआ है, तो उसको भी रीड करके आपको एम जी रणदे का एक बहुत डिटेल इन्फॉर्मेशन जो है वो वहाँ पे अवेलेबल होगा। तो गोखले जी एम जी रणदे से मिलते हैं और एम जी रणदे से ये उनके लिबरल और एक मॉडरेट फिलॉसफी से बड़ा इन, जो है उनसे इन्फ्लुएंस होते हैं। And very soon M G Ranade जो हैं ये gopal krishna gokhale जी के Political Guru बनते हैं और उनको आगे पॉलिटिकल लाइफ में उनको आगे गाइडेंस जो है की जाती है। तो M G Ranade was the political guru of Gopal Krishna Gokhale and Gopal Krishna Gokhale was the political guru of the Mahatma Gandhi. Ranade ji के कॉन्टैक्ट में आने से जहाँ पे इनका लिबरल और एक मॉडरेट फिलॉसफी जो डेवलप हुई, वहीं पर ही गोखले जी ने जर्नलिज्म में भी अपना एक पैर रखा और जर्नलिज्म की भी यहाँ से शुरुआत हुई। स्टार्टिंग में गोखले जी ने जो मराठा, जो कि एक इंग्लिश वीकली स्टार्ट किया हुआ था बाय चिपलांकर, तिलक और अगरकर जैसे समय के यंग लीडर थे, और बाल गंगाधर तिलक इसके एक बहुत प्रोमिनेंट रोल प्ले किया था इस न्यूज़पेपर को स्टैब्लिश करने के लिए। इसके अंदर वो अपने आर्टिकल जो थे वो लिखा करते थे। बट लेटर स्टेजेस में because of the ideological and philosophical difference with the Bal Gangadhar Tilak, Gokhale जो थे वो इससे अलग भी हो गए थे। इसके बाद गोखले जी ने एक सुधारक नाम का एंग्लो मराठी वीकली एक पेपर था जिसको कि अगरकर के द्वारा स्टार्ट किया गया था, इसको भी ज्वाइन किया और इसमें भी सोशल रिफॉर्म के ऊपर ये आर्टिकल लिखा करते थे। 1887 से 1897 के जो टाइम पीरियड आता है, इन तकरीबन 9 साल के टाइम के ऊपर हम देखते हैं कि रणदे जी की इंस्पायरेशन के चलते ये इन्होंने एक क्वार्टरली नाम का जो जर्नल था ऑफ the Poona सार्वजनिक सभा, और इसको जो था इन्होंने एडिट किया और इसके अंदर अपने एडिटोरियल लिखे। 1895 में गोखले जी के द्वारा राष्ट्रीय सभा समाचार भी जो था वो यहाँ पे स्टार्ट किया। सो जर्नलिज्म में अगर हम देखते हैं तो Gokhale ji different different newspaper और जर्नल के साथ जो है वो अटैच रहे हैं as a writer, as a editor है। लेकिन अगर मैं एज ए जर्नलिस्ट या उस समय के एक प्रोमिनेंट लीडरशिप की अगर मैं बात करूं तो गोखले जी जर्नलिज्म में उतना ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं दिखा पाए जितना कि बाल गंगाधर तिलक जो थे, क्योंकि बाल गंगाधर तिलक जो थे he was very outspoken about his ideology He was very outspoken even about his revolutionary ideas also. इसके कारण जो मासेस के साथ कांटेक्ट था तिलक जी का वो एज़ कंपेयर टू गोखले वो बहुत ज़्यादा था। तो गोखले इस चीज़ को लेके थोड़ा मॉडरेट थे, वो इतना ज़्यादा ओपन माइंडेड जो थे उसको लेके जर्नलिज्म में नहीं थे, जिसके कारण उनका इतना ज़्यादा पॉपुलैरिटी इसमें नहीं हुआ था। पॉलिटिकल मूवमेंट की अगर हम बात करते हैं तो 1889 में gopal krishna gokhale जी कांग्रेस को ज्वाइन करते हैं। 1890 में इनको पूना सार्वजनिक सभा का सेक्रेटरी भी अपॉइंट किया जाता है और यहीं से हम यहाँ पे देखते हैं कि 1893 में ही was elected secretary of the Bombay Provincial Conference और दो साल बाद ये indian national congress के जॉइंट सेक्रेटरी अपॉइंट किए जाते हैं तिलक जी के साथ यहाँ पे। So this was the starting, जो बिगिनिंग है ये कांग्रेस से इनकी 1889 ऑनवर्ड जो है वो यहाँ पे स्टार्ट हो जाती है। लेकिन तिलक जी के साथ जैसा मैंने अभी बताया कि इनके आइडियोलॉजिकल डिफरेंस यहाँ पे थे, तो that is why he was more inclined toward Ranade here जो यहाँ पे थे, और जिसके चलते जब रणदे जी भी because of difference with the Tilak ideology ये अलग होते हैं, तो तब इन्होंने डेक्कन सभा की स्टार्टिंग की 1896 के अंदर to counter the views of the Sarvajanik Sabha of the Bal Gangadhar Tilak here. तो ये डेक्कन सभा के साथ भी इन्होंने काफ़ी काम किया। 1897 में what one of the very prominent time in the Gokhale ji की लाइफ में एक बड़ा प्रोमिनेंट टाइम आता है जब चार इंडियंस को इनवाइट किया जाता है लंदन में to give the evidence in front of the Welby Commission. तो ये चार इंडियन में एक गोखले जी भी जाते हैं। वेल्बे कमीशन जो अपॉइंट किया गया था ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा to check the unnecessary and wasteful expenditure in India Indian, uh, in India by the British on military as well as another administrative expenses. तो एक्सपेंडिचर को चेक करने के लिए वेल्बी कमीशन अपॉइंट किया गया था और तब गोखले जी जो हैं ये वहाँ पे लंदन में वहाँ पे जाते हैं। इसी टाइम के ऊपर गोखले जी जो हैं ये जॉन मॉर्ले से मिलते हैं, जो बाद में हमारे सेक्रेटरी ऑफ स्टेट भी अपॉइंट होते हैं, और because of his, uh, good friendship with the, uh, John Morley, तो इनका रिलेशन जो है वो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट के साथ काफ़ी स्मूथ आगे चलता रहता है। गोखले जी बॉम्बे लेजिस्लेटिव काउंसिल के मेंबर भी इलेक्ट होते हैं, 1900 के बाद मेंबर इलेक्ट होते हैं, और इसके बाद इंपीरियल जिसे हम सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल कह देते हैं उसके भी मेंबर जो हैं ये 1902 में बनते हैं और तकरीबन 1911 तक इसके मेंबर रहते हैं यहाँ पे। और ड्यूरिंग his time जब ये इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल के मेंबर थे, इनका एक सबसे प्रोमिनेंट रोल था बिकॉज इकोनॉमिक्स में he was already very good और इकोनॉमिक्स में इनका इंटरेस्ट भी बहुत ज़्यादा था। तो तब इन्होंने, अ, जो एनुअल डिबेट होती थी खास करके बजट के ऊपर, उसमें इन्होंने काफ़ी ज़्यादा अपना पार्टिसिपेशन भी किया और ब्रिटिश की जो इकोनॉमिक पॉलिसीज थी उसको इन हाउस और आउटसाइड जो था उसको क्रिटिसाइज भी काफ़ी किया इन्होंने। 1904 में ही was awarded Companion of the Order of the Indian Empire, ये इनको अवार्ड भी दिया गया था। और सो, अगर हम इनके पॉलिटिकल कैरियर की पीक की कैरियर की यहाँ पे बात करते हैं तो the major movement was 1905। 1905 में already India because of the Bengal partition एक मेजर चेंज से जो था निकल रहा था पूरे इंडिया में और ख़ास करके बंगाल में स्वदेशी मूवमेंट को लॉन्च किया जा सकता, जा चुका था और पूरे गलियों में वंदे मातरम के नारे उस समय कैलकाटा में गूंज रहे थे। सो, इसी टाइम के ऊपर ही gopal krishna gokhale जी ने the servant of the India society की फाउंडेशन भी रखी, जिसका मेन पर्पस था कि इंडिया, इंडिया और के जो डिफरेंट इशू हैं, चाहे वो सोशल काज हैं चाहे वो इकोनॉमिक काज हैं, तो वहाँ पे इंडिया को कैसे सर्व किया जा सकता है और किस तरह से इंडिया में एक अवेयरनेस जो है वो लाई जा सकती है। 1905 में ये सेकेंड टाइम इंग्लैंड जाते हैं अलॉन्ग विद लाला लाजपत राय जी। तो ये कांग्रेस ने इनको भेजा होता है ताकि ये लोग वहाँ पे जाएं और ब्रिटिश गवर्नमेंट को इंडियन लोगों की प्रॉब्लम और उनकी कंडीशन के बारे में बताएं, ताकि जो ब्रिटिशर हैं वो इंडिया में रिक्वायर्ड रिफॉर्म करें। दोनों मेंबर वहाँ पे जाते हैं, लेकिन दोनों ही मेंबर का जो वर्जन है वो बड़ा अलग रहा है। अगर हम बाल गंगाधर, सॉरी, अगर हम यहाँ पे गोखले जी का वर्जन की बात करते हैं तो गोखले जी का मानना था कि we were very well treated, हम बहुत अच्छा हमको ट्रीट वहाँ पे किया गया है, हमारी बहुत अच्छी बात सुनी गई है और they have given us good promises के इंडिया में रिफॉर्म लाए जाएंगे। लेकिन लाला लाजपत राय जी ने इसका बड़ा ऑपोजिट इसका अपना व्यू वहाँ पे दिया था। जब वापस आए तो उन्होंने बड़ा ओपनली कहा था कि ब्रिटिश जो हैं they are too much occupied in their own affair, के इंडिया और उनके जो मसले हैं उनके लिए मैटर ही नहीं करते हैं। इसलिए लाला लाजपत राय जी ने कहा था कि अगर हमें अपने मसले उन तक पहुँचाने हैं, कोई रिफॉर्म करना है, तो हमें कुछ ना कुछ रेवोल्यूशनरी स्टेप जो है वो इंडिया में लेने होंगे। तो ये दो व्यू जो हैं वो यहाँ पे अलग अलग जो उस समय रहे हैं। 1905 में गोखले जी जो थे, he was appointed as the president of the Indian National Congress के प्रेसिडेंट भी अपॉइंट किए गए ड्यूरिंग द बनारस सेशन, जब यहाँ पे स्वदेशी और ये सारे मेजर डिसीजन जो उस समय लिए गए थे। और during this time along with Firoz Shah Mehta और दीन शाह वाचा के लिए जैसे जो इंपॉर्टेंट मॉडल लीडर थे, इन्होंने इस समय कांग्रेस की लीडरशिप जो अपने हाथों में रखी और स्वदेशी मूवमेंट के अंदर अपना एक इंपॉर्टेंट रोल यहाँ पे प्ले किया। अब गोखले जी का तिलक के केस में भी एक नाम यहाँ पे आता है। जब तिलक जी को आ, गो, आ, बाल गंगाधर तिलक जी को अलीपुर बॉम्ब मेकिंग केस के अंदर जो था और इनका वहाँ पे सेडिशन चार्जेस इनके ऊपर लगाए गए थे बिकॉज ऑफ हिज स्पीचेस, तो इसको जब छः साल की आगे सज़ा कर दी गई थी तो उस समय भी एक एलिगेशन ये भी था कि गोखले जी जो थे इन्होंने इन्होंने तिलक की एक जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट थे, because he was very close to the Gokhale at that time, तो Gokhale ji was basically an instigator for Tilak conviction in that particular case. हालांकि ये एक एलिगेशन था और इसका कोई हमारे पास कोई इसका कोई प्रूफ या कोई एविडेंस इसका नहीं, बट ये एलिगेशन उस समय लगाया जाता था। इसके बाद गोखले जी मॉर्ले जो थे सेक्रेटरी स्टेट से, काफ़ी बार इनकी वहाँ पे मुलाकात भी इनकी वहाँ पे होती रही है। और ड्यूरिंग दिस टाइम जो मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म एक्ट जो 1909 में लाया गया था, जिसके अंदर मुस्लिम्स को सेपरेट इलेक्टोरेट भी दिया गया था, गोखले जी ने इसका भी सपोर्ट किया था बिकॉज ऑफ दिस रिफॉर्म। ठीक है, तो इस रिफॉर्म को इन्होंने सपोर्ट भी किया था। लेकिन हाँ, साथ में जो ब्रिटिश गवर्नमेंट की उस समय की हैवी टैक्सेशन पॉलिसी थी, चाहे वो साल्ट टैक्स था चाहे लैंड रेवेन्यू था, इसको इन्होंने काफ़ी ज़्यादा जो था क्रिटिसाइज़ भी किया था। और इकोनॉमिक अगर पॉलिसी की बात करते हैं हम यहाँ पे, तो गोखले जी जो थे he was supporter of the swadeshi, लेकिन ये साथ साथ में इंडस्ट्रियलाइजेशन की भी सपोर्ट करते थे कि इंडिया में भी इंडस्ट्री, और चाहे वो with in India with Indian support और बाय द फॉरेन सपोर्ट जो है वो उसकी स्टार्टिंग जो है वहाँ पे ज़रूर की जाए। गोखले जी ने सिर्फ पॉलिटिकली या इकोनॉमिकली ही अपना एक रोल नहीं प्ले किया है। गोखले जी एक बहुत मशहूर उस समय के सोशल रिफॉर्मर भी रहे हैं और इन्होंने उस समय के जो बर्निंग सोशल इश्यूज थे, for example caste system, untouchability, child marriage और इस तरह के जो इशू थे, इनके ऊपर काफ़ी ज़्यादा जो था अपना उस समय अवेयरनेस भी स्प्रेड की और लोगों को इसके लिए जो था वो इंस्पायर भी किया कि इन सोशल इविल्स के अगेंस्ट में जो है वो लड़ा जाए। 1912 में ये साउथ अफ्रीका में जाते हैं। गांधी जी से पहले भी ये मिल चुके थे साउथ अफ्रीका के अंदर, तो गांधी जी उनको वहाँ पे अपॉइंट करते हैं for his support and guidance. तो इसी टाइम के ऊपर ही जो गांधी जी को ये सब इंडिया की कंडीशन के बारे में बताते भी हैं और इंडिया उनको इंडिया में आके और ये पॉलिटिकल स्ट्रगल को आगे ले जाने के लिए उनको इंस्पायर भी करते हैं। और जब 1915 में गांधी जी फाइनली इंडिया में आते हैं तो गांधी जी की गांधी जी गोखले जी की ही एडवाइस के ऊपर ही पूरे इंडिया के टूर के लिए, के लिए जाते हैं ताकि ये इंडियन और उनकी प्रॉब्लम को बड़ी बारीकी से नज़दीकी से समझ सकें। So student, this was one of the very brief introduction and the biographical sketch of the Gopal Krishna Gokhale. और 1915 के अंदर एट द एज ऑफ 49 के पास जो था गोखले जी जो थे इनकी डेथ भी हो गई थी। सो स्टूडेंट, आई होप के ये जो थिंकिंग इंडियन थिंकर्स के ऊपर हमने जो सीरीज स्टार्ट की हुई है, you are it will help you in your exam and you will like it also. So thank you very much and all the very best. Thank you.